Good morning everyone, मैं Misli and you are watching Miracle Unique classes, जहां आप सीखते हो इंग्लिश हिंदी के थ्रू और वो भी बिल्कुल डिफरेंट वे से। आज फिर से ले आया हूं आपके लिए प्रेपोजिशन, और प्रेपोजिशन का ये सातवां वीडियो है, यानी यूँ कहें तो प्रेपोजिशन की ये सातवीं वीडियो है, क्योंकि वीडियो एक फेमिनिन जेंडर के रूप में आती है, सो हमें इसका इस्तेमाल फेमिनिन की तरह करना चाहिए। तो ये सातवीं वीडियो है प्रेपोजिशन पे, और आज मैं एट, इन और ऑन लेकर के आया हूँ, क्योंकि ये तीन ऐसे प्रेपोजिशन हैं जो अक्सर लोगों को भ्रमित करते हैं, ये अक्सर लोगों को कंफ्यूज बहुत ज़्यादा करते हैं। लेकिन आज इस छोटी सी वीडियो के बाद ये कंफ्यूजन हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगी। सो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, क्योंकि आपको ऑन, इन और एट में जो भी प्रॉब्लम पहले आती थी वो अब नहीं आएंगी। रात गई बात गई, बस वीडियो देखें और एट, ऑन और इन को समझने की कोशिश करें। चलो फर्स्ट ऑफ ऑल एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि ऑन और एट जो है ये दोनों पर के सेंस को ज़्यादा दिखाता है, और जब कभी भी पर के सेंस में इन दोनों का इस्तेमाल करने की ज़रूरत पड़ती है तो हमें कन्फ्यूज़न होता है, हम भ्रमित हो जाते हैं कि भाई ऑन कहाँ दें और एट कहाँ दें। तो आज बहुत ही अच्छा ट्रिक ले आया हूँ आपके लिए, जो कि ऑन और एट के अंदर जो भी आपकी कन्फ्यूज़नें थी, जो भी कॉम्प्लिकेशन क्रिएट होते थे, वो फॉर एवर रिमूव होने वाले हैं। सो वॉच करें एंड तक इस वीडियो को और जानने की कोशिश करें कि एट और ऑन के बीच का फ़र्क क्या है। आगे से आपको ये गलती नहीं होगी। तभी तो मैंने वो प्रोवर्ब बोली थी अभी, रात गई बात भी गई। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि यहाँ लिखा हुआ है एट और फिर नीचे लिखा हुआ है पॉइंट, यहाँ लिखा हुआ है इन, इन क्लोज स्पेस, और फिर यहाँ लिखा हुआ है ऑन सरफेस। तो पहले हम बात कर लेते हैं एट और ऑन की, उसके बाद में आगे बात करेंगे हम, ठीक है। तो एट यहाँ तो मैं नहीं दिख रहा हूँ उतना, पर कोई बात नहीं, मेरी आवाज़ आप तक ज़रूर पहुँच रही होगी और मेरा ये हाथ ज़रूर आपको दिख रहा होगा। सो एट की बात करते हैं तो एट किसी पॉइंट को दिखाता है, यानी किसी भी बिंदु को दिखाता है। एट हमेशा हमेशा किसी भी बिंदु को दिखाता है, यानी किसी सेंटर को दिखाता है, जबकि ऑन सेंटर को नहीं दिखाता, किसी बिंदु को नहीं दिखाता, ये सरफेस को दिखाता है। सरफेस यानी सतह, है ना, सतह को दिखाता है। तो ये दो फर्क है इन दोनों के बीच में। एग्जाम्पल के माध्यम से आपको क्लियर होगा कि इन दोनों के बीच का जो फ़र्क है वो क्या है। तो मैं आपको जैसा कि बताया कि एट जो है ये एट पॉइंट को दिखाता है, किसी भी बिंदु को, किसी भी सेंटर को दिखाता है। जैसे कि एट द कॉर्नर यानी कोने में, कॉर्नर की हिंदी होती है कोने, यानी कोना।
At the corner, कोने में। कोना क्या है? एक कोई बिंदु है। मान लो किसी रूम का कोई कोना है, वो वो उस रूम का क्या है? एक बिंदु है। यानी एक बिंदु दिखाया जा रहा है कि भाई है कहाँ? कोने में, तो बीच में, तो किनारे पे, है ना, तो साइड में। ये क्या दिखा रहा है? ये पॉइंट ही तो दिखा रहा है, किसी बिंदु को ही तो डिनोट कर रहा है। At the bus stop, bus stop पर, तो बस स्टॉप क्या है? एक सेंटर है, एक बिंदु है, एक पॉइंट है। ठीक वैसे ही एट the door, है ना, दरवाजे पर। दरवाजे पर क्या है? एक सेंटर ही तो दिखाया जा रहा है कि कहाँ भाई? अरे वही दरवाजे पर, वही खिड़की पे, वही द्वार पे, है ना। तो दरवाजे पे या द्वार पे, दरवाजे पर या द्वार पर जब भी आपको दिखाना हो पर के लिए, तो वो किसी बिंदु को दिखा रहा है, वो किसी पॉइंट को दिखा रहा है, वो किसी सेंटर को दिखा रहा है, इसलिए आपको फिर से एट करना होगा। आगे की बात करते हैं, एट होम कहाँ पे, किस बिंदु की बात कर रहे हो भाई, किस केंद्र की बात कर रहे हो? घर पर, घर पर, घर पे, एट होम। और याद रहे कि इसके साथ आर्टिकल the नहीं आता, आपको द के यूज़ नहीं करना है, बस एट होम कहना है, ठीक है। एट द होम गलत होगा ग्रामेटिकली देखा जाए तो, इसलिए एट होम करोगे। सबसे अंतिम की बात करते हैं, सेंटर और बिंदु की बात करें। At the end of the road, यानी सड़क के आखिरी छोर पर, सड़क का जो आखिरी छोर है, जहां पे सड़क खत्म हो रही है, उस बिंदु को दिखाया जा रहा है, उस सेंटर को दिखाया जा रहा है, उस पॉइंट को दिखाया जा रहा है, तो आप एट का ही इस्तेमाल करोगे। तो मैंने अभी अभी आपको बताया कि एट पर का सेंस दिखाएगा, लेकिन किसी बिंदु को, किसी सेंटर को, किसी केंद्र को दिखाएगा। अब बात कर लेते हैं जरा इसकी, ऑन की बात कर लेते हैं। तो ऑन जो है वो सरफेस को दिखाता है, यानी किसी सतह को दिखाता है, किसी तल को दिखाता है, किसी फर्श को दिखाता है। जैसे कि एग्जाम्पल देख लो, ऑन the roof, कहाँ पे? छत पर, यानी छत पे सवार। और एक चीज आपको और ध्यान रखना है कि ऊपर सवार होना, कि ऊपर एक दूसरे का स्पर्श का भाव होना। अब बताओ कोई छत पे होगा, निश्चित छत और उससे स्पर्श का भाव होगा, दोनों के बीच स्पर्श होगा, तो ऑन the roof यानी छत पर। छत क्या है? एक सरफेस है, एक सतह है, और उसके ठीक ऊपर on the roof. On the wall, दीवार पर। दीवार क्या है? एक सतह है, एक सरफेस है, और ऊपर यानी ठीक दीवार के ऊपर, है ना, ऑन the wall, तो हमने ऑन लगाया। ऑन अ पेज, किसी पृष्ठ पर, है ना, on a page. You fell ink on a page, तुमने एक पेज पे इंक गिरा दिया। अब बताओ पेज पे, पेज क्या है? एक सरफेस ही तो है, एक सतह ही तो है, और उस पे गिराने की बात हो रही है, तो फिर ऑन का इस्तेमाल होगा। On a page. On the floor, फर्श पर, जैसे कि कमरे का जो नीचे का हिस्सा होता है, है ना, वो फर्श होता है, ठीक है। तो ऑन the floor, फर्श पर। अब देखो फर्श पर, फर्श क्या है? एक सतह है। फ्लोर क्या है? एक सतह है, और इसलिए पर के लिए हमने ऑन लगाया।
On the menu यानी मीनू में, मीनू आप समझते हो ना, वो होटल में आप जाते हो तो आपको एक लिस्ट दे दिया जाता है कि भाई आपको क्या क्या लेना है, इस होटल में ये ये फूड आइटम्स अवेलेबल हैं, आप ऑर्डर कर सकते हो। वही मेनू एक लिस्ट यानी फूड आइटम्स का एक लिस्ट मान सकते हो आप। तो ऑन the menu यानी वो जो फूड आइटम्स लिखे हुए हैं किस पे लिखे हुए हैं भाई, मीनू पे लिखे हुए हैं। तो मीनू पे लिखे हुए, मीनू क्या है, एक सतह है, एक सरफेस है और उस पे लिखे हुए हैं, तो फिर ऑन का इस्तेमाल करेंगे। ऑन द कारपेट यानी कालीन पे, कारपेट आप समझते हो ना, तो ऑन द कारपेट कालीन पे। अब कालीन पे यानी कालीन क्या है, एक सरफेस है, एक सतह है और उस पर की बात हो रही है कि कालीन पे मेरा पेन गिरा हुआ है। My pen has fallen on the carpet, carpet ठीक है, कारपेट पे गंदगी जमी हुई है। It spreaded soil on the carpet, फिर से कारपेट यानी कारपेट पर, कालीन पर। तो अब दोनों के बीच को फ़र्क को मैं एक बार क्लियर कर दूं कि यहाँ पे हमने एट जो देखा था ये भी पर का सेंस दे रहा था, पर के अर्थ में आ रहा था, लेकिन ये किसी पॉइंट को दिखा रहा था, किसी केंद्र को, किसी सेंटर को दिखा रहा था, है ना। जबकि ये हमारा जो ऑन है ये किसी बिंदु को नहीं दिखा रहा था, ये किसी सेंटर को नहीं दिखा रहा था, ये किसी केंद्र को नहीं दिखा रहा था, बल्कि ये सतह को दिखा रहा था, ये सरफेस को दिखा रहा था। तो ये confusion आपके साथ ही नहीं, जब मैं स्टूडेंट लाइफ में था तो मेरे साथ भी ये चीज़ बहुत ज़्यादा हुआ करती थी। हमें पता है, सबको पता है कि ऑन का मतलब ही पर होता है और एट का भी मतलब पर होता है, लेकिन जब हम अनुवाद करने की शुरुआत करते हैं तो हमें जब पर दिखाई दे देता है तो हमारे मन में दो ख्याल ज़रूर आते हैं। सबसे पहला ख्याल तो ऑन का आता है, आपको भी आता होगा, सबसे पहला ख्याल ऑन का आता है और दूसरा एट का, और हम भ्रमित हो जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई किसको कहाँ पे लगाएं। अब आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, बस इन दो पॉइंट्स को आप ठीक से एक बार और देख लेना। अगर वीडियो अभी देख रहे हो आप, हो सकता है कि अभी उतना समझ ना आए तो थोड़ी देर बाद या कल या परसों फिर से एक बार देख लेना, क्योंकि कोई भी चीज़ जब एक बार में क्लियर ना होना तो आपको कम से कम दो या तीन बार वॉच जरूर करना चाहिए। जब दोबारा वॉच करते हो तो आप रियलाइज़ करना, किसी भी चीज़ को जब दोबारा वॉच करते हो, दोबारा वॉच करते हो तो आपको पहले की अपेक्षा अब ज़्यादा समझ आती है। इसलिए एक बार में समझ नहीं आए तो कम से कम दो बार तीन बार इसे ज़रूर देखना। तो ये फ़र्क मैंने बताया, ये डिफरेंस मैंने बताया ऑन और एट के बीच। अब इनकी बात कर लेते हैं भाई, इनकी सिचुएशन क्या है। वैसे इन इन दोनों से थोड़ा सा अलग है, लेकिन इन दोनों का जो मेल है वो एक ही जैसा है, इसलिए मैंने इनको भी रख लिया है। तो इन जो यहाँ पे है, इन कह रहा है कि इनक्लोज्ड स्पेस, इनक्लोज्ड स्पेस यानी कहने का मतलब है एक घेरा हुआ स्पेस, चारों तरफ से जिसका घेराव हो, तो चारों तरफ से जिस चीज़ का घेराव हो वो क्या है, इनक्लोज्ड स्पेस है। तो इनक्लोज्ड स्पेस के लिए आपको लगाना होता है इन। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे in the garden, in the garden बगीचे में, इन द रूम In the room कमरे में, इन दिल्ली दिल्ली में, इन अ कार कार में, इन माई पॉकेट मेरी जेब में, इन ए बिल्डिंग किसी इमारत में। तो अब बताओ कि इन अ गार्डन, गार्डन कहीं भी होगा तो भाई वो इनक्लोज्ड होगा, चारों तरफ से उसका घेरा होगा, सो हमने इन का इस्तेमाल किया। दूसरा इन द रूम, अब रूम भी इनक्लोज्ड होगा ना भाई, चारों तरफ से उसका घेराव तो होगा ना, ऐसे ही खाली तो नहीं होगा ना, सो ये भी क्या है, इन है। उसके बाद करते हैं इन दिल्ली। तो इन दिल्ली कहने का मतलब क्या है, कोई भी जगह का नाम है तो कोई भी जगह सर्क्यूलरी देखा जाए तो वो घिरा हुआ रहता है, सराउंडेड ही रहता है, ठीक है। वो चौड़े रूप से हो, वृत्ताकार रूप से हो, चाहे जिस रूप से भी हो, वो इनक्लोज्ड ही रहता है कोई भी जगह जिसका हम नाम जिक्र करते हैं, दिल्ली हो, मुंबई हो, महाराष्ट्र हो, एटसेट्रा, ये सब क्या है, इनक्लोज्ड स्पेस ही हैं। अब बात करते हैं in a car, in a car यानी कार में। अब बताओ कि कार तो चारों तरफ से इनक्लोज्ड रहती है, उसके अंदर हो आप तो इनक्लोज्ड स्पेस में हो, इन लगा दो। इन माई पॉकेट, मेरे पॉकेट में। अब मान लो मेरे पॉकेट में, तो पॉकेट नहीं, पॉकेट तो इसमें नहीं है। पॉकेट कहने का मतलब है कि पॉकेट भी क्या है, पॉकेट भी इनक्लोज्ड है, चारों तरफ से घिरा हुआ है, बंधक में है, तो वहाँ भी क्या होगा, इन होगा। In a box, in a box या इन द बॉक्स, क्या है बॉक्स, संदूक में, संदूक भी तो इनक्लोज्ड है, है ना। फिर इन ए बिल्डिंग, इमारत में, इमारत भी तो इनक्लोज्ड है। तो ये इनकी सिचुएशन जो है वो बहुत ही ईजी है, बहुत ही कॉमन है, इसलिए मैंने इसमें ज़्यादा आपको टाइम नहीं लगने दिया है, क्योंकि ये एक कॉमन सी चीज़ थी। सबसे मेन पॉइंट तो था एट, पर के सेंस में कहाँ कहाँ लगाओगे, और दूसरा ऑन, है ना, पर के सेंस में कहाँ कहाँ लगाओगे। तो फिर से एक बार रिपीट कर दूं मैं आपको कि एट किसी पॉइंट, किसी सेंटर, किसी बिंदु को दिखाता है, जबकि ऑन किसी सतह, किसी सरफेस को दिखाता है। और इनमें तो कन्फ्यूजन शायद आपको उतनी नहीं हो सकती है। और हाँ, ऑन, इन और एट पे कल वाली जो वीडियो आ रही है एकदम ऐसे ही आने वाली है, लेकिन वो बिल्कुल डिफरेंट होंगी एट, इन और ऑन में, ठीक है। कभी समय दिखाएगा तो कोई ड्यूरेशन दिखाएगा, तो कोई ईयर दिखाएगा, है ना, कोई तारीख दिखाएगा। इस प्रकार से इन, एट और ऑन आपको बहुत ज़्यादा भ्रमित करते हैं। लेकिन आज और कल वाली वीडियोज़ को देखने के बाद आप कभी भी ऑन, इन और एट में स्टक नहीं होगे, I guarantee you. So dear students, ये थी आज की वीडियो और आज हमने तीन प्रेपोजिशन को कवर किया है। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो शेयरिंग ज़रूर होनी चाहिए। दुनिया की वो हर चीज़ देने से कम हो जाती है, घट जाती है, ख़त्म हो जाती है, सिवाय एजुकेशन। जितना बांटोगे उतना ही ज़्यादा इन्हेंस करोगे, उतना ही अपने अंदर डेवलप करोगे। तो बांटो ना, क्या दिक्कत है। शेयर पाँच लोगों तक ज़रूर करना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and have a good day.